तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Exservicemen भाइयों के लिए तीन नई Government Jobs के बारे में।
इस वैकेंसी की सारी डिटेल्स आपको हमारे एंड्रॉयड ऐप पे मिल जाएगी, जिसका नाम है CG Resettlement. ये ऐप सिर्फ Exservicemen भाइयों के लिए ही बना है, जिसमें Exservicemen को डेली जॉब्स एंड न्यूज़ की अपडेट्स मिलती रहेंगी। तो आज ही गूगल प्ले स्टोर से या नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड करें CG Resettlement ऐप।
जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, Indo Tibetan board police force की तरफ से नई वैकेंसी निकल के आ रही है। ये वैकेंसी दोस्तों हेड कांस्टेबल जो कि education and stress counsellor department के पोस्ट के लिए है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं जॉब इन्फॉर्मेशन की तरफ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, ये गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब है और इस जॉब के लिए आपको 25,500 से लेके 81,100 रुपीज़ पर मंथ की सैलरी दी जाएगी। जॉब दोस्तों इंडिया के सभी स्टेट्स के लिए है और यहाँ पे टोटल 23 वैकेंसीज निकाली गई है, जिसमें से दोस्तों दो वैकेंसीज Exservicemen भाइयों के लिए रिजर्व रखी गई है। एज लिमिट की अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे मैक्सिमम एज 25 इयर्स रखा गया है। प्लस यहाँ पे Exservicemen भाइयों को एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन भी गवर्नमेंट के रूल के अनुसार दिया जाएगा। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 11 नवंबर 2022 रखा गया है और इसके लिए आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों क्वालिफिकेशन में डिग्री की रिक्वायरमेंट बताई गई है और Exservicemen भाइयों से इस जॉब के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं ली जाएगी। इस जॉब पोजीशन के लिए दोस्तों आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर पाएंगे। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन में आपका जो सिलेक्शन होने वाला है इस जॉब के लिए, ये written test, physical efficiency test, उसी के साथ physical standard test, document verification, detail medical examination and review medical examination के बेस पे होगा। एग्जामिनेशन डिटेल्स में अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो आपकी जो एग्ज़ाम होने वाली है उसमें टोटल 100 क्वेश्चंस होंगे 100 मार्क्स के लिए और 2 आवर्स की ड्यूरेशन होगी। सब्जेक्ट्स में अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो general English, general Hindi, general awareness, quantitative aptitude test, simple reasoning, ये सभी सब्जेक्ट्स होंगे। दोस्तों अगर आपको इस जॉब के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप यहाँ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। हमने जॉब डिस्क्रिप्शन सेक्शन में ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक दी हुई है, तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके ध्यान से पढ़ लीजिए, उसके बाद ही इस जॉब के लिए अप्लाई कीजिए। दोस्तों अगर आपको इस जॉब के लिए अप्लाई करना है तो हमने यहाँ पे अप्लाई की लिंक भी दी है। इस लिंक के माध्यम से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है, उसके बाद आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों हमने यहाँ पे एक वीडियो की लिंक भी दी है। अगर आपको जानना है कि किस तरीके से आपको इस जॉब के लिए स्टेप बाय स्टेप तरीके से अप्लाई करना है तो इस वीडियो के माध्यम से पूरी अप्लाई की स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आप देख सकते हो।
तो चलिए दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं दूसरी जॉब की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, Punjab subordinate services selection board की तरफ से नई वैकेंसी निकल के आ रही है। ये वैकेंसी दोस्तों एलिमेंट्री टीचर पोस्ट के लिए है। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं जॉब इन्फॉर्मेशन की तरफ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, ये गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब है और इस जॉब के लिए आपको twenty nine thousand two hundred rupees per month की सैलरी दी जाएगी। ये जॉब दोस्तों पंजाब स्टेट के लिए है और यहाँ पे टोटल 5994 वैकेंसीज निकाली गई है, जिसमें से टोटल 270 वैकेंसीज Exservicemen भाइयों के लिए रिजर्व रखी गई है। एज लिमिट की अगर हम यहाँ पे बात करें दोस्तों तो मैक्सिमम एज 37 इयर्स रखा गया है। प्लस यहाँ पे Exservicemen भाइयों को एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन भी गवर्नमेंट के रूल के अनुसार दिया जाएगा। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 10 नवंबर 2022 रखा गया है और इसके लिए आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों क्वालिफिकेशन में मिनिमम 50 मार्क्स के साथ ग्रेजुएशन की रिक्वायरमेंट बताई गई है। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए दोस्तों S C S T category के Exservicemen को फाइव हंड्रेड रुपीज़, उसी के साथ जनरल कैटेगरी के Exservicemen भाइयों को वन थाउजेंड रुपीज़ की एप्लीकेशन फ़ी एप्लीकेबल होगी। इस जॉब के लिए दोस्तों आप पंजाब स्टेट से ही अप्लाई कर सकेंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन में आपका जो सिलेक्शन होने वाला है इस जॉब के लिए, ये रिटन टेस्ट जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप होगी, उसके साथ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेस पे होगा। एग्जाम डिटेल्स में अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो आपकी जो एग्ज़ाम होने वाली है उसके लिए टोटल 200 मार्क्स होंगे। यहाँ पे दोस्तों सब्जेक्ट्स में Punjabi, Hindi, English, mathematics, general science, social studies ये सभी सब्जेक्ट्स होंगे। दोस्तों अगर आपको इस जॉब के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप यहाँ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। हमने जॉब डिस्क्रिप्शन सेक्शन में ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक दी हुई है, तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके ध्यान से पढ़ लीजिए, उसके बाद ही इस जॉब के लिए अप्लाई कीजिए। दोस्तों अगर आपको इस जॉब के लिए अप्लाई करना है तो हमने यहाँ पे अप्लाई की लिंक भी दी है। इस लिंक के माध्यम से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना होगा, उसके बाद आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों हमने यहाँ पे एक वीडियो की लिंक भी दी है। अगर आपको जानना है कि किस तरीके से आपको इस जॉब के लिए स्टेप बाय स्टेप तरीके से अप्लाई करना है तो इस वीडियो के माध्यम से पूरी अप्लाई करने की स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आप देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं तीसरी जॉब की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, Uttarakhand public service commission UKPC की तरफ से नई वैकेंसी निकल के आ रही है। ये वैकेंसी दोस्तों फॉरेस्ट गार्ड पोस्ट के लिए है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं जॉब इन्फॉर्मेशन की तरफ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ये जॉब दोस्तों गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब है और इस जॉब के लिए आपको 21,700 से लेके sixty nine thousand one hundred rupees per month की सैलरी दी जाएगी।
ये जॉब दोस्तों उत्तराखंड स्टेट के लिए है और यहाँ पे टोटल 894 वैकेंसीज निकाली गई हैं। इसमें से दोस्तों 45 वैकेंसीज Exservicemen भाइयों के लिए रिजर्व रखी गई है। एज लिमिट की अगर हम यहाँ पे बात करें तो मैक्सिमम एज 28 इयर्स रखा गया है। प्लस यहाँ पे Exservicemen भाइयों को एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन भी गवर्नमेंट के रूल के अनुसार दिया जाएगा। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 11 नवंबर 2022 रखा गया है और इसके लिए आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों क्वालिफिकेशन में 10 प्लस टू या इंटरमीडिएट की रिक्वायरमेंट बताई गई है। इस जॉब एप्लीकेशन के लिए Exservicemen से कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं ली जाएगी। इस जॉब के लिए दोस्तों आप उत्तराखंड स्टेट से ही अप्लाई कर सकेंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन में आपका जो सिलेक्शन होने वाला है इस जॉब के लिए, ये रिटन टेस्ट जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप होगी, उसी के साथ फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, उसी के साथ फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के बेस पे आपका सिलेक्शन होगा। एग्जाम डिटेल्स में दोस्तों अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो आपकी जो एग्जाम होने वाली है उसमें टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे हंड्रेड मार्क्स के लिए। और सब्जेक्ट्स में अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो Hindi knowledge related to Uttarakhand, general knowledge and mental ability, history, geography, economics, current affairs, computer knowledge, ये सभी सब्जेक्ट्स होंगे। दोस्तों अगर आपको इस जॉब के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप यहाँ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। हमने जॉब डिस्क्रिप्शन सेक्शन में ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक दी हुई है, तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके ध्यान से पढ़ लीजिए, उसके बाद ही जॉब के लिए अप्लाई कीजिए। साथ ही दोस्तों अगर आपको इस जॉब के लिए अप्लाई करना है तो हमने यहाँ पे अप्लाई की लिंक भी दी है। इस लिंक के माध्यम से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है, उसके बाद आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे।
तो दोस्तों ऐसी कई जॉब्स के बारे में रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि आपको Exservicemen से जुड़ी सारी जॉब और न्यूज़ की अपडेट्स रेगुलर बेसिस पे मिलती रहे। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।